नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer ravi gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम बुध राशि परिवर्तन विशेष में। जी हां दर्शकों, बुध ग्रह जो प्रत्येक मनुष्य के अंदर उसमें बुद्धिमत्ता, उसके अंदर वाणी, मैनेजमेंट को जो है निर्धारित करता है। जी हाँ, बुध जो है ये नौ अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त तक जो है ये सिंह राशि में प्रवेश कर रहे हैं। बुध को ग्रहों का युवराज कहा जाता है और सिंह राशि के स्वामी सूर्य होते हैं जो ग्रहों में राजा कहलाते हैं। अर्थात युवराज का राजा के घर में जाना ये एक अत्यधिक शुभ और लाभकारी फल प्राप्त होने वाला है। और यह बुध का सिंह राशि में क्या स्थिति रहेगी, प्रत्येक मनुष्य के अंदर किस प्रकार का लाभ देगा, यह संपूर्ण जानकारी मैं आपको दूंगा। किस किस क्षेत्र वालों के लिए यह शुभ और लाभकारी रहेगा ये भी जानकारी दूंगा। और मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको शुभ बनाने के लिए किस प्रकार का उपाय करना चाहिए, ये संपूर्ण बृहत जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। प्रिय दर्शकों देखिए, बुध जो है जब नौ अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त के मध्य में सिंह राशि में जाएंगे, जो इनकी मित्रगत राशि है, अग्नि तात्विक राशि है, इस समय ऑलरेडी सिंह राशि में मंगल जो है वह विराजमान है। परंतु कोई भी ग्रह जब किसी राशि में प्रवेश करता है तो उस राशि की स्वामी की स्थिति और उसमें प्रवेश की हुई ग्रहों की स्थितियों का विचार अवश्य करना चाहिए। जब बुध जो है ये सिंह राशि में प्रवेश करेंगे तो सूर्य जो है ये सत्रह अगस्त तक कर्क राशि में रहेंगे। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है और सूर्य और चंद्रमा का मित्रगत संबंध है। मतलब बुध जो है जब वो सिंह राशि में जाएंगे तो उसके स्वामी की स्थिति अच्छी है और बुध और सूर्य की स्थिति अच्छी है, जिसका अर्थ यह हुआ कि मंगल का अशुभ प्रभाव बुध के ऊपर नहीं पड़ेगा। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे यह भी है कि सत्रह अगस्त से जो है सूर्य भी अपने स्वयं की राशि सिंह में आ जाएंगे और चौदह अगस्त से जो है बुध जो है ये उदय भी हो जाएगा। मतलब ये हुआ कि बुध का ये सिंह राशि में जाना मजबूत स्थिति में होने के कारण शुभ और लाभकारी फल देगा।
अगर नक्षत्रों की भी चर्चा करना चाहेंगे तो यहाँ पे एक महत्वपूर्ण चीज ये देखना है कि नौ अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त तक बुध रहेंगे माघा नक्षत्र में। माघा नक्षत्र के स्वामी जो होते हैं केतु होते हैं। बुध और केतु का संबंध जो है ये मित्रवध वाला है। सत्रह अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त तक जो है ये पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में रहेंगे, जिसके स्वामी जो होते हैं शुक्र होते हैं। अर्थात इस समय भी जो है बुध का फल शुभ और लाभकारी रहेगा, परंतु बुध के ऊपर जो है बृहस्पति की दृष्टि रहेगी। बृहस्पति और बुध में थोड़ा सा जो है तालमेल शुभ नहीं माना जाता। तो क्या है, सिंह राशि जो है प्रत्येक मनुष्य के अंदर उसका खुद का बुद्धि है, क्योंकि वो जन्म पत्रिका में पांचवें भाव को रिप्रेजेंट करते हैं, उसका ज्ञान है। जब वाणी कारक, बुध को मैंने बताया कि वाणी कारक है, जब वाणी कारक ग्रह बुद्धि कारक राशि में जाएगा तो आपको ये सुयोग बनाएगा, सत्यवक्ता बनाएगा, सुवक्ता बनाएगा, धनी बनाएगा और आपके मनोवृत्ति में वाणी की एक लय सीमा निर्धारित हो जाएगी, जो आपको ये दिखाने वाला रहेगा कि आप किस प्रकार से सफल हो सकते हैं। क्योंकि बुध जो है बुद्धि और ज्ञान है, लेकिन सिंह राशि अहंकार भी है। तो सभी लोगों को अपने अहंकार पे, अपने क्रोध पे थोड़ा नियंत्रण तो अवश्य रखना पड़ेगा। और इसके अलावा जब बुध सिंह राशि में जाएंगे तो जो भी व्यक्ति व्यापारिक क्षेत्र में है, क्योंकि बुध डायरेक्ट व्यापार के मालिक होते हैं, जो पॉलिटिक्स के क्षेत्र में है, जो व्यक्ति मैनेजमेंट के क्षेत्र में है, लेक्चरारशिप है, मेडिकल से रिलेटेड कर्म क्षेत्रों में है, लेखिका है, या फिर जो है मीडिया से रिलेटेड है, वक्ता है या प्रवक्ता है, कला से रिलेटेड है, मैनेजमेंट हो, फाइनेंस हो, सी ए हो, या फिर बहुत हद तक शेयर मार्केट भी हो, इन सभी चीजों को बुध जो है डायरेक्ट रिप्रेजेंट करता है। अर्थात ये सिंह राशि में जाएंगे तो क्योंकि ये सीधे व्यापार के कारक है तो व्यापार को तो बढ़ाने वाला रहेगा ही, आप सभी क्षेत्र वालों के लिए भी ये शुभ और लाभकारी फल देने वाला रहेगा। तो चलिए अब मैं बताता हूं कि जब ये बुध का सिंह राशि में प्रवेश होगा तो इसका प्रभाव मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न और राशि वाले आपके ऊपर क्या पड़ेगा, और उपाय भी आपको बताते चले जाएंगे। सबसे पहले मैं प्रारंभ करता हूं मेष लग्न हुआ राशि वाले। मेष लग्न व राशि वाले जब बुध सिंह राशि में प्रवेश करेंगे तो सर्वप्रथम आपको उच्च शिक्षा में वृद्धि आने चालू हो जाएंगे। धन की प्राप्ति के रास्ते आपके जीवन में आने चालू हो जाएंगे। विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट के योग बन जाएंगे। प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि दिखने लगेगा। कर्ज की मुक्ति के सभी रास्ते आपके जीवन में खुलने चालू हो जाएंगे। सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा। बहुत पुरानी प्रॉपर्टी विवाद समस्याएं दूर हो जाएंगी।
नौकरी में टर्मिनेशन या नौकरी में अस्थिरताएं हो चुकी थी या आपके जॉब पेंडिंग की स्थितियों में चले गए थे, इस प्रकार की परेशानियां दूर हो जाएंगी। बहुत दिनों से संतान कंसीव होने का प्रयास कर रहे थे परंतु यह शुभ समाचार नहीं प्राप्त हो पा रहा था, तो यह शुभ समाचार प्राप्त होगा। और कुछ बातों में आप नहीं बोल पा रहे थे और सामने वाला आपके पैसे को या फिर आपके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को दबा के रखे हुए था, वह परेशानियों से मुक्ति तो मिलेगा ही मिलेगा और बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी जो है आप सफलता के रास्तों पे जो है निकलना प्रारंभ कर दीजिएगा। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए अत्यधिक शुभ और लाभकारी रहेगा। मेष लग्न व राशि वाले, वृषभ लग्न व राशि वाले, जब बुध अपनी राशि को परिवर्तित करेंगे तो आपकी कुंडली के चतुर्थ स्थान पे विराजमान हो जाएंगे। सर्वप्रथम ये क्या करेगा कि विवाह के लिए रिश्ते बहुत ही अच्छे अच्छे आएंगे। वैवाहिक जीवन में जो आर्ग्यूमेंट्स चल रहे थे वह ठीक हो जाएंगे। प्रेम से विवाह के योगों में सुधार देखने को मिलेंगे। अगर परिवार वाले आपके प्रेम संबंध को लेकर के नहीं मान रहे थे, किसी कारण से जो है समझ लीजिए कि आप जो है प्रेम संबंध में परिवार के खिलाफ भी होकर के नहीं जाना चाह रहे थे, तो इससे रिलेटेड जो भी समस्याएं चल रही थी वह ठीक हो जाएंगी। इस समय आप धन संचय करने में सफल हो जाइएगा। परिवार के लोग आपके कर्तव्यों को समझेंगे। नए नए नौकरियों का अपॉर्चुनिटी आएंगे। वक्ता प्रवक्ता ही नहीं, आप नौकरी या व्यापार में कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं उससे रिलेटेड लाभ की संभावनाएं बनेंगी। आपके सारे फंसे हुए पैसे निकल जाएंगे। सरकारी कामकाज का बड़ा लाभ देखने को मिलेगा। संतान सुखों में वृद्धि के साथ लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बड़ा लाभ देखने को आपको मिल सकता है। इस समय आपके जीवन में जो है आप किस प्रकार का शिक्षा ग्रहण करिएगा, आपको किसी प्रकार के कॉलेजेस वगैरह में एडमिशन कराने हैं या किसी बात को लेकर के कि कोई भी रिलेशनशिप मेरा सही है कि नहीं है, हम किस रिलेशनशिप में जाएं या नहीं जाएं, जीवन के किसी भी महत्वपूर्ण तथ्यों का फैसला आप इसी समय करने वाले रहिएगा और सारे फैसले आपके लिए शुभ और लाभकारी रहेंगे। और आपको क्या बोलना नहीं बोलना है ये ऑटोमेटिक जो है आपके अंदर निहित भी हो जाएगा। और माता और पिता आपको सपोर्ट करेंगे। संपत्ति का लाभ भी देखने को मिलेगा। हो सकता है तो वाहन या फिर कोई प्रॉपर्टी आप हंड्रेड परसेंट बुक कर दे, या बहुत पुरानी प्रॉपर्टी किराए वगैरह पे नहीं लग रही थी तो वह लगने की संभावनाएं बन जाएंगी। अब पूरे स्थितियों में बुध के फल को बेहतर कैसे बनाएं, तो प्रत्येक दिन पांच पीस इलायची जो है गणेश जी को भोग लगाइएगा। मिथुन लग्न व राशि वाले, ऐसे तो बुध आपकी कुंडली में जो है वो लग्न अधिपति हैं। जब बुध पराक्रम हाउस में जाएंगे, ऐसे भी लग्नेश कहीं भी बैठे तो शुभ फलदायी देता है। ऊपर से राजा के घर में बुध का जाना, दोनों में मित्रवत संबंध होना और सत्रह तारीख से बुध आदित्य योग बन जाना, ये स्पष्ट तौर पे दिखाता है कि नौ तारीख से छब्बीस तारीख के मध्य में आपके संकल्प में वृद्धि होगा, मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेंगे, कर्ज की मुक्ति के रास्ते खुलेंगे।
आप अपने जीवन में कुछ बड़े काम को करने में सफल हो जाइएगा। आप प्रशासनिक क्षेत्र में है या पॉलिटिक्स के क्षेत्र में है, आपको एक विशेष पद की प्राप्ति होगी। जीवन का कोई बड़ा निर्णय लेना है, कोई बड़ा डिसीजन लेना है, आप इसको लीजिएगा। किसी कारण से आपका अपमान हो रहा था या सम्मान में कमी हो रही थी तो वह ठीक हो जाएंगे। आपके माता और पिता आपको सपोर्ट करेंगे। बुरे से बुरे परिस्थितियों में संपत्ति या धन की कमी नहीं होगी। आप अपने जीवन में कोई प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तो वह बिक जाएगा। पुराने स्टाफ्स वगैरह अगर आपको धोखा दे रहे थे तो वह जो है ठीक हो जाएंगे। हृदय रोग से रिलेटेड समस्याओं से जो आपके जीवन में परेशानियां चल रही थी यह ठीक हो जाएंगी और मानसिक चेतना में वृद्धि देखने को मिलेंगे। सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा। सरकार के पास फंसे हुए पैसे आपके निकल जाएंगे। आप छोटी छोटी यात्राओं का लाभ मिलेगा। विदेश से उससे रिलेटेड कुछ संभावनाएं जो अस्थिरतापूर्ण चल रही थी इसमें सुधार देखने को मिलेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि मानसिक चेतना में विशेष वृद्धि ही नहीं होगा, प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि देखने को मिलेंगे। संतान सुखों की प्राप्ति के लिए समय अत्यधिक शुभ और लाभकारी रहेगा, परंतु किसी भी परिस्थितियों में रिश्तेदारों से या भाई बहनों से मतभेद नहीं करिएगा, अपने कर्म की ओर स्थिर रहिएगा। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो मिथुन लग्न और राशि वाले प्रत्येक दिन जो है एक पान का पत्ता आप गणेश जी को अर्पित करिए, लाभकारी फल मिलेगा। कर्क लग्न व राशि वाले, जब बुध अपनी राशि को परिवर्तित करेंगे तो आपकी कुंडली में धन स्थान में आ जाएंगे। जो तात्पर्य यह दिखाता है कि सबसे पहले ये आपको कर्ज की मुक्ति से बाहर करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कुछ बड़ा लोन लेना है तो वह लोन से रिलेटेड सफलताएं निश्चित तौर पे दे देगा। आपके जीवन में प्रेम से विवाह के योगों में सुधार देखने को मिलेंगे। विवाह के लिए कुछ अच्छे और उपयुक्त रिश्ते नहीं आ रहे थे, आने प्रारंभ हो जाएंगे। ससुराल पक्ष से तालमेल में सुधार देखने को मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में व्यर्थ के आर्ग्यूमेंट जो हो रहे थे वह ठीक हो जाएंगे। आपको अपना व्यापार बढ़ाना है, एक अच्छा पार्टनर भी मिल जाएगा। मैंने फिर से बोला कि धन संचय अवश्य करिएगा और वो धन संचय एक परफेक्ट जगह पे आप इन्वेस्ट करिएगा। रिश्तेदारों के द्वारा, सरकार के द्वारा, परिवार के द्वारा, फ्रेंड सर्कल के द्वारा तालमेल आपको और सपोर्ट अच्छे मिल जाएंगे। बहुत पुरानी प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते थे, बिक जाएगा। किसी कारण से किसी प्रकार का प्रॉपर्टी में केस मुकदमा चल रहा था या परिवार के लोग एकाग्र एकाग्र होकर के इस समस्या का समाधान नहीं कर पा रहे थे, तो इस समस्या का समाधान भी कर पाएंगे। और जीवन में बुरे से बुरे परिस्थितियों में एक अच्छे रास्तों को खोलिएगा। कई बार आपके साथ क्या होता है कि लोगों को धन से रिलेटेड हेल्प कर देते हैं लेकिन आप बोल नहीं पाते हैं, तो सिंह राशि में बुध जो है आपको बुलवाएगा और पैसे किस प्रकार से निकालने हैं इसके रास्तों को भी खोलने वाला रहेगा। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो मैं एक ही चीज बोलूंगा कि पूरे सप्ताह जो है आप ओम गण गणपति नमः इस मंत्र का जाप करिए और अगर पॉसिबिलिटी हो सकता है तो प्रत्येक दिन जो है भगवान शिव को जो है जल में सौंफ डाल करके अर्पित करिएगा।
सिंह लग्न व राशि वाले, अगर आपके लिए बुध राशि परिवर्तन का विशेष चर्चा करना चाहेंगे, देखिए जब बुध आपकी कुंडली में राशि को प्रवेश करेगा सिंह राशि में तो लग्न में ही रहेंगे, जिसका शाब्दिक अर्थ यह होता है कि आपका धन का मालिक और आय का मालिक एकमात्र बुध होता है और बुध जो है आपकी कुंडली में जो है वो लग्न में आ जाएंगे, प्लस उदय भी हो जाएंगे चौदह तारीख से। तो सबसे पहले मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेगा, मेंटल स्ट्रेस दूर होना चालू हो जाएगा, जीवन के सभी बड़े बड़े और अच्छे फैसले लीजिएगा, अपने काम में आपकी एकाग्रता बढ़ती चली जाएगी। किसी कारण से काम आपका स्टॉप हो चुका था या फिर आपको लग रहा था कि आत्मविश्वास में पुनः किस प्रकार से जागृत करूं, तो यह जो है आपके अंदर प्रवेश कर जाएगा। विवाह के लिए बहुत ही अच्छे से रिश्ते आएंगे और विवाह आपके सेट भी हो जाएंगे। धन के रास्ते खुलेंगे, विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट के साथ विदेशों से पैसे आने की संभावनाएं बन जाएंगी। बहुत पुराने पैसे फंसे हुए थे वह भी निकल जाएंगे। संतान सुखों का लाभ मिलेगा। प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि दिखेंगे। किसी कारण से पुराने मित्र, पुराने रिलेशनशिप या परिवार के लोगों से आर्ग्यूमेंट जो हो रहा था, यह परेशानियां दूर हो जाएंगी और धन संचय करने में सफल भी हो जाएंगे। और पारिवारिक स्थितियों में किसी प्रकार का मेडिसिन या किसी प्रकार का खर्च के योग बने हुए हैं तो कहां से पैसा आएगा, किस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम से निकलिएगा, ये तो ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन जो है आप जो है जल में तुलसी का पत्ता डाल करके उस जल को ग्रहण करिएगा नौ अगस्त से छब्बीस अगस्त के मध्य में। कन्या लगन व राशि वाले, देखिए ऐसे तो बुध आपकी कुंडली में लगन के मालिक होते हैं और लग्नेश का द्वादश होना ऐसे तो शुभ नहीं होता है, परंतु बुध जो है वो शुभ राशिगत रहेंगे, शुभ फलदायी देने वाले राशि में रहेंगे, जिसका अर्थ यह होता है कि कुछ लोग जो आपको बेवकूफ बना रहे थे, ठग रहे थे, तो आप जो है बुरे स्थितियों में उनको पहचान जाइएगा। कर्ज के योगों में वृद्धि दिखेगा, विदेश यात्राओं का लाभ की संभावनाएं बन जाएंगी। नौकरी चाहिए लेकिन जितना सैलरी होना चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा है, लेकिन आपको सैलरी मिल जाएगा सेटिस्फेक्शन के लायक। सरकारी कामकाज का लाभ मिलेगा। माता पिता का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था इसमें तो सुधार दिखेंगे, लेकिन पिता के जीवन में थोड़े से संघर्ष दिख सकते हैं। शत्रुता आपसे स्वतः ही दूर होने वाला रहेगा और थोड़ा सा मानसिक तनाव और स्ट्रेस हो सकता है। इसके अलावा जो है बहुत पुराने केस मुकदमा में कुछ समाचार आपके शुभ प्राप्त हो जाएंगे और बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी जो है आप लाभकारी और शुभकारी ही फल को प्राप्त कीजिएगा।
हालांकि थोड़ा सा नियंत्रण तो मस्तिष्क में आपको अवश्य रखना चाहिए और कोई भी बड़ा डिसीजन लेने से पूर्व थोड़ा विचार अवश्य कीजिएगा। मैं तो बोलूंगा छब्बीस अगस्त के बाद ही कोई विचार कीजिएगा। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन सूर्य को जल दीजिए और घर से निकलने से पूर्व जो है चंदन का तिलक अवश्य लगाइए। तुला लग्न व राशि वाले, जब बुध अपनी राशि को परिवर्तित करके सिंह राशि में जाएंगे, अर्थात कर्क राशि से सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, तो आपकी कुंडली में आय स्थान में विराजमान हो जाएंगे। तुला लगन में बुध जो होता है, तुला लग्न वाले ये भाग्य के अधिपति होते हैं और भाग्य का आय स्थान में जाना, मित्रगत राशि की स्थितियों में जाना, ये जो है शुभकारी हो जाएगा। अर्थात प्रमोशन और पदोन्नति के रास्ते खुलेंगे, धार्मिक कृत्य बढ़ेंगे, पारिवारिक लोगों में वैवाहिक जीवन के कृत्य होगा, परिवार के प्रत्येक लोग आपको सपोर्ट करने वाले रहेंगे, मानसिक शांति और मानसिक चेतना में वृद्धि देखने को मिलेंगे। यही नहीं, आपको नौ अगस्त से छब्बीस अगस्त के मध्य में विदेश यात्राओं का शुभ समाचार मिलेगा। कुछ पारिवारिक लोग, सरकारी लोग या फिर फ्रेंड सर्कल आपसे दूर जो चले गए थे, ये स्वतः ही वापस आ जाएंगे। इसके अलावा जो है धन की प्राप्ति के रास्ते खुलेंगे, शिक्षा में बढ़ोतरी दिखेगा, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ दिखेगा, संतान कंसीव होने से रिलेटेड शुभ समाचार दिखेंगे। नौकरी होल्ड है या वेटिंग लिस्ट में है या केस चल रहा था, तो इस सभी प्रकार के फैसले आपके सपोर्ट में आएंगे और शुभकारी फैसले रहेंगे। प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि देखने को मिलेंगे, अर्थात शुभ रहेगा। परंतु कुछ गलतियां अगर आपसे हुई हैं तो उसको रियलाइज करके शांत रहना और बड़ा इन्वेस्टमेंट आप अवश्य कीजिए और विदेश जाने से रिलेटेड शुभ समाचार तो मिल ही सकता है। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो दुर्गा चालीसा का पाठ कर लीजिए, क्योंकि दुर्गा चालीसा थोड़ा सा कठिन हो सकता है। तो प्रत्येक दिन जो है दुर्गा जी के समक्ष जो है मिश्री अर्पित करके ओम दुम दुर्गे नमः मंत्र का किसी भी माला से रुद्राक्ष को छोड़ करके एक सौ आठ बार जाप कर लीजिएगा। वृश्चिक लग्न व राशि वाले, जब बुध राशि को परिवर्तित करके कर्क से सिंह में प्रवेश करेंगे तो आपकी कुंडली के कर्म क्षेत्र में आ जाएंगे। कर्म क्षेत्र का जो बुध होता है शुभ होता है, क्योंकि कर्म क्षेत्र में, आय क्षेत्र में जितने भी ग्रह बैठते हैं शुभ फलदायी होते हैं। वृश्चिक लग्न वाले, आपकी कुंडली में बुध जो है अष्टमेश और आयेश होता है। सभी को पता है कि आय स्थान के अधिपति शुभ फलदायी होंगे और कर्म क्षेत्र में बैठने वाला ग्रह तो ऐसे भी शुभ फलदायी होगा। नए नौकरी और व्यवसाय के बहुत ही अच्छे अपॉर्चुनिटी आएंगे और गारंटी है कि आपको नौकरी में प्रमोशन पदोन्नति के रास्ते भी खुल जाएंगे। माता पिता से तालमेल में सुधार देखने को मिलेगा। संपत्ति, गैजेट्स और इसके अलावा जो है अचानक एक बड़ा पद प्राप्त हो सकता है प्रशासनिक या पॉलिटिक्स में।
माता का स्वास्थ्य भी ठीक हो जाएगा। प्रॉपर्टी बिक नहीं पा रहा था, बिक जाएगा। हर्षोल्लास के साथ अपने जीवन को व्यतीत करने वाले रहिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि बुध जो है सिंह राशि राजा की राशि में है, तो आपको सत्रह अगस्त के बाद नए नए नौकरियों के बड़े अपॉर्चुनिटी आने चालू हो जाएंगे। ससुराल पक्ष से तालमेल ठीक हो जाएंगे। छोटे मोटे कोई भी केस मुकदमा है विजयी हो जाइएगा। बुरे से बुरे परिस्थितियों में पैसे आप रख नहीं पाइएगा क्योंकि बहुत पैसे आने वाले हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि दिखेंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन जो है अगर बेलपत्र मिले तो छब्बीस अगस्त तक कंटिन्यू शिवलिंग पे चढ़ाइए और प्रत्येक दिन घर से निकलने से पूर्व सौंफ का सेवन अवश्य करिएगा। धनु लग्न व राशि वाले, अगर आपके लिए चर्चा करें बुध का सिंह राशि में प्रवेश का तो क्या फल मिलेगा। देखिए धनु लग्न और राशि वाले, ऐसे तो बुध जब भाग्य स्थान में बैठेगा तो भद्र योग की स्थिति को तो उत्पन्न करेगा ही, अर्थात आपके प्रमोशन और पदोन्नति के रास्तों को खोलेगा। पिता से तालमेल में सुधार की स्थितियों को लाएगा। सरकारी ठीका का लाभ मिलेगा। सरकार के पास फंसे हुए पैसे भी निकल जाएंगे। छोटे भाई बहन हो या बड़े भाई बहन हो, उन सभी लोगों से जो है तालमेल में सुधार देखने को मिलेंगे। कुछ सीनियर अधिकारी आपको टॉर्चर कर रहे हैं या परेशान कर रहे हैं, वो स्वतः ही आपसे दूर चले जाएंगे या उनसे अच्छे पद पे और अच्छे जगह पे ट्रांसफर या पोस्टिंग के चांसेस आपके बनेंगे। जो लोगों को लग रहा था ना कोई व्यापार मेरा चालू होगा, जो लोगों को लग रहा था कि ना मेरा जिंदगी में कुछ होगा, आप लोग खुशी मनाना चालू कीजिए क्योंकि नए नौकरी और नए व्यापार में तरक्की चालू होने वाला है। संसार का कोई ताकत नहीं रोक सकता। जब वक्त बढ़िया होना तो ना इंसान ही सपोर्ट में आता है ना भगवान भी, बस समय सपोर्ट में रहता है। समय की कीमत होती है। तो आपको जब इस समय विवाह के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे, वैवाहिक जीवन में आप जुड़ जाइएगा। पार्टनरशिपिंग से तालमेल जो खराब चल रहा था वह ठीक हो जाएगा। नौकरी में टर्मिनेशन होते होते जो बच जाएंगे और वही बाद में जो है लाभकारी फल देगा। इस समय जो है आपके तृतीय संतान नाम रोशन करने वाले रहेंगे। <clears throat> फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो एक उपाय आपको नौ अगस्त से छब्बीस अगस्त के मध्य में अत्यधिक शुभ फलदायी हो सकता है। प्रत्येक दिन किशमिश का भोग जो है ना आप माता दुर्गा को लगाइए, देखिए कितना जबरदस्त फल मिलता है। मकर लग्न व राशि वाले, जब बुध राशि को परिवर्तित करेंगे तो आपकी कुंडली में अष्टम हाउस में आ जाएंगे। देखिए मकर लग्न वाले, ज्योतिष शास्त्र तो बहुत आसानी से हर बुक में यह कह दिया है कि केंद्र का मालिक, भाग्य का मालिक या लग्नेश कहीं भी बैठे तो शुभ फल देगा। ऐसे कैसे हो सकता है?
अगर ऐसा होता ना तो बृहस्पति जो है ना वो पूरे संसार के मालिक हैं, उनको राहु केतु से चंडाल योग और इसके अलावा जो है निचस्थ होने की स्थिति उत्पन्न नहीं होती। ग्रह किसी का नहीं है, उसके अवस्थाएं मनुष्य को तय कराता है। लग्नेश होने से क्या हो जाएगा, कोई बड़ा चीज नहीं है ये। अब यहाँ पे मकर लग्न है, तो मकर लग्न में बुध जो होता है भाग्य के मालिक होते हैं। भाग्य अष्टम हाउस में आ जाएंगे, मंगल के साथ शत्रुगत शत्रुगत ग्रह के साथ आ जाएंगे, तो ऐसी स्थितियों में प्रमोशन पदोन्नति में दिक्कत आएगा। परंतु सत्रह तारीख को सूर्य आ जाएंगे तो प्रमोशन के रास्ते सत्रह तारीख के बाद खुलने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा परिवार के प्रत्येक लोग आपको सपोर्ट करेंगे। मानसिक चेतना में वृद्धि दिखना चालू हो जाएगा, लेकिन वाणी में कड़वाहट दिखेगा तो आपको वाणी में कड़वाहट से बचना होगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा अस्थिरताएं या ससुराल पक्ष से बच के रहना है बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी। कर्ज बढ़ेगा तो कर्ज मत लीजिएगा। कुछ शत्रु जबरदस्त आपके ऊपर हावी होंगे, प्यार से उनको समझा करके कॉम्प्रोमाइज करके साइड कर दीजिएगा। और अगर ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि प्रमोशन पदोन्नति नहीं हो रहा तो मैं जॉब छोड़ दूंगा, रिएक्ट करूंगा, व्यापार में बड़ा नुकसान हो गया, तो एक नेगेटिव थॉट्स जो होता है ना मन में, ये मत पैदा होने दीजिएगा। पहला तो इंसान के जीवन में खुद ही उसके जीवन में ग्रह घुसता है जब वो नेगेटिव सोचना चालू कर देता है। इस समय बैंक बैलेंस में थोड़ी सी कमी देखने को मिलेंगे। परिवार के लोगों से आपके पैसे को लेकर के विवाद हो सकता है, तो सावधान रहना है। प्रॉपर्टी से रिलेटेड समस्याएं दिखेंगी। पूरे जो है बुध के राशि परिवर्तन में यानी नौ तारीख से छब्बीस तारीख के मध्य में क्या करना चाहिए, तो देखिए इसके लिए आपको दुर्गा चालीसा या गणेश चालीसा पढ़ लीजिए, बचिएगा। कुंभ लग्न हुआ राशि वाले, बुध जब अपनी राशि को परिवर्तित करेगा अर्थात कर्क राशि से, हालांकि उनकी अपनी राशि नहीं है, यहाँ पे मैं गलत बोल दिया, माफ करेंगे। बुध जब सिंह राशि में प्रवेश करेंगे कर्क राशि से, तो आपकी कुंडली में बुध जो है वो सातवें घर पे विराजमान हो जाएंगे और भद्र योग बना देंगे। यहां पे देखिए विवाह के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे। आपके जीवन साथी का तरक्की अचानक देखने को मिलेगा। जीवन साथी का विदेश जाने का शुभ समाचार भी प्राप्त हो सकता है। इस समय जो है आप नौकरी या व्यवसाय में कोई परिवर्तन करना चाहते हैं, संभव है परिवर्तन होगा। नौकरी में टर्मिनेशन, व्यापार में बंद होने का कगार पे, या फिर लैंड ऑनर, शॉप ऑनर या फिर बड़े कस्टमर से मतभेद जो हुए हो रहे थे वह समस्याएं देखो ठीक हो जाएंगी। फाइनेंशियली क्राइसिस तो जब कर्क राशि में बुध था तो आप बहुत झेल लिए, फाइनेंशियली क्राइसिस नहीं होगा। लव रिलेशन में आपके चार चांद लग जाएंगे। लव से विवाह के योगों में वृद्धि दिखेगा या फिर लव से किसी प्रकार का रिलेशन भी बन सकता है। इसके अलावा जो है ससुराल पक्ष से तालमेल में सुधार देखने को मिलेंगे। माता के स्वास्थ्य में वृद्धि देखने को मिलेगा। बड़े बड़े निर्णय लीजिएगा। आप किसी कर्म क्षेत्रों में है तो आपको सम्मानित किया जाएगा सत्रह तारीख के बाद। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आपको डाइवोर्स लेना है या अलग होना है या किसी कारण से परेशानियां उत्पन्न हो रही थी तो सत्रह तारीख के बाद उसमें आपको हंड्रेड परसेंट सफलताओं के रास्ते खुल जाएंगे। हालांकि ये सटीकता और सही चीजों के लिए मैं बता रहा हूं। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो आपको नौ अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त के मध्य में प्रत्येक दिन जो है गणेश जी को पांच पीस सुपारी का यानी कसैली को अवश्य चढ़ाइए। बहुत आसान उपाय है। नौ तारीख से छब्बीस तारीख तक। मीन लग्न और राशि वाले, जब बुध अपनी राशि को परिवर्तित करेंगे तो बुध आपके कुंडली के षष्ठ हाउस में आ जाएंगे। षष्ठ हाउस में बुध जो होता है ये शुभकारी होता है। और मीन लग्न व राशि वाले बुध जो है आपकी कुंडली में सातवें घर के और चतुर्थ स्थान के अधिपति होते हैं, अर्थात केंद्र के मालिक होते हैं। और इधर कहाँ गए मित्रगत राशि और सत्रह तारीख के बाद बुध आदित्य योग बन जाएगा। कितना लाभकारी रहेगा जो कंटिन्यू छब्बीस तारीख तक रहेगा। अर्थात जब बुध सिंह राशि में प्रवेश करेंगे तो सर्वप्रथम आपके कर्ज को समाप्त करेगा। जब बुध सिंह राशि में प्रवेश करेगा तो आपके अंदर आत्मविश्वास बढ़ने चालू हो जाएंगे। जब बुध सिंह राशि में प्रवेश करेंगे तो शत्रुता स्वतः ही दूर हो जाएगा। बड़े बड़े निर्णय आप लीजिएगा। लव रिलेशन जो खराब चल रहा था उसमें सुधार देखने को मिलेगा। उच्च शिक्षा के वृद्धि के रास्ते खुलेंगे। प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा। वाहन सुखों में वृद्धि मिलेगा या वाहन बुक कर सकते हैं। माता और पिता बुरे से बुरे वक्त में भी फाइनेंशियली आपको बड़ा सपोर्ट करने वाले रहेंगे। और इसके अलावा जो है बुध जो है आपकी कुंडली में विवाह के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे और उपयुक्त रिश्ते भी लाने चालू कर देंगे। यही नहीं, बुध जो है सिंह राशि में जब प्रवेश करेंगे तो ऑलरेडी लव लाइफ या फिर मैरिड लाइफ में कंफ्यूजन हो गया था, शक की भावनाएं उत्पन्न हो चुकी थी, वह ठीक हो जाएंगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जीवन साथी के तरक्की के रास्ते भी खुल जाएंगे। पेट और पैरों के समस्याओं में सुधार दिखेगा, ये कमी नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बड़े फैसले ही आपको सफलता के रास्ते की ओर लेकर के जाएंगे। फिर भी बुध के फल को बहुत ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन जो है गणेश जी को पीला पुष्प कंटिन्यू छब्बीस अगस्त तक चढ़ाइए, लाभकारी फल मिलेगा। मीन लग्न व राशि वाले। प्रिय दर्शकों, नौ अगस्त से लेकर के छब्बीस अगस्त के मध्य में जो भी ग्रह राशि परिवर्तित कर, बुध जो है राशि को परिवर्तित कर रहा है तो इसका प्रभाव आपके जीवन में क्या पड़ेगा, यह संपूर्ण जानकारी मैंने आपको दिया है। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से आप पूर्ण रूपेण संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।